So what's up guys, this is Sameer and you are watching Technical Wiz channel. तो गाइस इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एप्पल iCloud अनलॉक को लेकर, ठीक है। उन्हीं को मैं बताऊंगा यहाँ पर कि मैं किस तरीके से बाईपास करता हूं इस सॉफ्टवेयर की मदद से। तो आइए।
सो गाइस डिस्क्रिप्शन में लिंक मिलेगा आपको, यहाँ पर जाना है और सिंपली फ्री ट्रायल पर डाउनलोड कर लेना है। ये विंडोज़ के लिए डाउनलोड करके दिखाऊंगा मैं आपको। सिंपली विंडोज़ में आपको डाउनलोड कर लेना है। कुछ इस तरीके से इंटरफेस दिखेगा। सिंपली यूएसबी कनेक्ट कर लेनी है अपने iPhone से एंड activation Unlock पे करना है क्लिक। यहाँ पर आपको सिंपली स्टार्ट के बटन पे क्लिक करना पड़ेगा। सिंपली डिवाइस कनेक्ट करने के बाद यहाँ पर वही डिस्क्लेमर आएगा जो मैंने आपको पहले बताया कि इसके अंदर सिम नहीं चलेगी, बाकी सब चलेगा। ओके कर देना है एंड यहाँ पर ये आपके डिवाइस को खुद ही पता लगा लेगा और यहाँ पर जेल ब्रेक का सॉफ्टवेयर जो है वो आपके कंप्यूटर के अंदर डाउनलोड कर देगा, कोई दिक्कत नहीं आएगी। यहाँ से अब आपको अपनी पेन ड्राइव जो है वो सेलेक्ट करनी है। पेन ड्राइव के अंदर ही आपका जेल ब्रेक सॉफ्टवेयर जो है वो बूट होगा, ताकि वो जो है फिर ये देखिए हमने पेन ड्राइव सेलेक्ट कर लिया, यहाँ पर येस के बटन पे करा क्लिक। अब ये पेन ड्राइव जो है वो खाली होनी चाहिए आपकी। सिंपली पेन ड्राइव के अंदर ये जेल ब्रेक सॉफ्टवेयर बूट कर देगा। अब यहाँ पर आपको सारे स्टेप्स जो है वो फॉलो करने जो आपको स्क्रीन पे दिख रहे हैं। आप सिंपली पीसी को करना है रीस्टार्ट। पीसी को रीस्टार्ट करने के बाद बूट लोडर मेन्यू आपको खोलना है। F twelve F twelve F twelve F twelve दबा के रखना है आपको। सिंपली एफ ट्वेल्व दबाएंगे, कुछ इस तरीके से आपको बूट लोडर मेन्यू दिखेगा। अब यहाँ पे पेन ड्राइव वाले में चले जाना है जो हमने पेन ड्राइव में जेल ब्रेक सॉफ्टवेयर डाला है, ठीक है। Jail break software pen drive में डालने के बाद आपको कुछ इस तरीके से इंटरफेस देखने को मिलेगा। चेक राइन जेल ब्रेक के थ्रू हम कर रहे हैं। सिंपली अब आपको ऑप्शंस पे जाना है, ठीक है। ऑप्शंस पे जाने के बाद सिंपली एरो कीज से आप ऊपर नीचे कर सकते हैं। ऊपर अलाउ आईपैड को कर देना है चेक, बिल्कुल एंटर कर देंगे इस पर, ठीक है। उसके बाद स्किप ऑल वीपीआर चेक को भी कर देना है, एंटर दबा के अलाउ। अब बैक आ जाते हैं। सिंपली बैक आने के बाद अब आपको स्टार्ट कर देना है ये जेल ब्रेक। सिंपली स्टार्ट कर देंगे, ओके पे बटन पे करेंगे क्लिक एंड नेक्स्ट कर देंगे। अब ये जो है ये आपके iPhone को रिकवरी मोड के अंदर डालेगा। रिकवरी मोड के अंदर डालने के बाद आपको उसको डीएफयू मोड में करना पड़ेगा। सारे स्टेप्स ये खुद ब खुद करेगा। जैसा कि देख सकते हैं iPhone रिकवरी मोड में आ चुका है। अब सिंपली आपको डीएफयू मोड में डालना है आपके iPhone को। वॉल्यूम डाउन बटन दबा के रखना है और पावर बटन दबा के रखना है, जैसा स्टेप्स ये बता रहा है, ठीक है। दोनों को हमने दबा लिया, प्रेस कर लिया। अब थोड़ी देर में आपको यहाँ पर पावर बटन को रिलीज़ कर देना है। हमने पावर बटन को रिलीज़ कर दिया, लेकिन वॉल्यूम डाउन दबा के रखा। अब यहाँ पे वॉल्यूम डाउन को भी छोड़ देना है। देखिए सिंपली वॉल्यूम डाउन को भी हम रिलीज़ कर देंगे, जैसे कि देख सकते हैं, ठीक है। वॉल्यूम डाउन को रिलीज़ कर दिया। अभी यहाँ पर जो है ये ऑटोमेटिकली जेल ब्रेक करना शुरू कर देगा आपके iPhone को, ठीक है। सारे स्टेप्स लिखे हुए आएंगे स्क्रीन के ऊपर। ये देखिए जेल ब्रेक होना चालू हो गया। दिखने में बहुत कूल लगता है ये चीज़। जेल ब्रेक हो जाएगा आपका iPhone, कोई दिक्कत नहीं आएगी। सिंपली फैक्ट्री रीसेट करेंगे, वापस ऐसा ही हो जाएगा आपका iPhone, ठीक है। ये देखिए जेल ब्रेक हमारा iPhone हो चुका है। अब आपको सिंपली दोबारा से वही स्टेप करने हैं, अनलॉक iPhone पे करना है क्लिक, स्टार्ट करना है, ये वही डिस्क्लेमर है सेम। अब की बार क्या करेगा, पकड़ लेगा कि आपका iPhone जो है वो जेल ब्रेक हो चुका है। तो अब की बार ना ये वाली एक्टिवेशन वाली स्क्रीन जो है वो हटा देगा, ठीक है। यहाँ से ये देखिए आपकी बार ना एक्टिवेशन वाली स्क्रीन हटा देगा, जो अभी आएगी ना एक्टिवेशन स्क्रीन वो अभी यहाँ से हटा देगा, क्योंकि इसको पता लग चुका है कि अब आपका iPhone जो है वो जेल ब्रेक हो चुका है। जैसा कि देख सकते हैं हटा दिया इसने। अब हम यहाँ पर कर देंगे बैक के बटन पर क्लिक और हम यहाँ पर सिंपली सेटअप कर लेंगे अपने iPhone को जैसे आप नॉर्मली करते हैं। और आप देखेंगे यहाँ पर कि activation lock वाली स्क्रीन आएगी नहीं। ये देखिए टच आईडी वर्स आईडी सब हमने सेटअप कर ली। अभी देखना यहाँ पर ये देखिए एप्पल आई, देखिए एप्पल वाली आईडी आ गई ना, यहाँ पर कोई स्क्रीन मांगी नहीं इसने, एक्टिवेशन स्क्रीन ही हटा दी इसने यहाँ से। सिंपली आप यहाँ पर सेटअप कर सकते हैं और यहाँ पर ये देखिए हम होम स्क्रीन पर रिडायरेक्ट हो जाएंगे सिंपली।